जांच करें कि कितने लोग संघ की शाखाओं में जाते हैं। मेरे प्रिंसिपल का आरएसएस से क्या रिश्ता है, जरा जांच करके बताया जाए। कौन कौन दिल्ली विश्वविद्यालय के ऐसे प्रोफेसर हैं जो आरएसएस की शाखाओं में जाते हैं? क्या दिल्ली विश्वविद्यालय में आरएसएस की शाखाओं से लोग भर्ती किए जा रहे हैं? और कबूल करिए कि आपने लक्ष्मण यादव की नौकरी कर विचारधारा के नाम पर छीनी है, तो ये विश्वविद्यालय को बर्बाद करना है कि नहीं? मैं विश्वविद्यालय में हूँ, मैं देख रहा हूँ कि बर्बादी सामने है। इसी विश्वविद्यालय में यज्ञ होते हैं, इसी विश्वविद्यालय में गौशाला खुल रही है, इसी विश्वविद्यालय में मंदिर पर कार्यक्रम हो रहे हैं, इसी विश्वविद्यालय में एक विचारधारा के लिए परेड करते हैं, तो उससे विश्वविद्यालय का माहौल खराब नहीं होगा। हम संविधान की बात करते हैं तो कैसे खराब होगा? शिक्षा बचाओ, विश्वविद्यालय को बचाओ। अगर शिक्षा और विश्वविद्यालय नहीं बचेंगे तो गरीब, कमजोर, मजलूम, दलित, पिछड़े, आदिवासी घरों के हम पहली पीढ़ी के लोग थे, यहाँ तक आए, आगे फिर आने वाले दरवाजे बंद हो रहे हैं।
पहली पीढ़ी के।
करियर का कुर्बान होगा ना, नौकरी छीनिए, हौसला थोड़ी छीनेंगे, लड़ेंगे। और अब इस पूरी लड़ाई को जन आंदोलन बनाने की कोशिश करेंगे। और अगर समय मिल जाए तो शिक्षा मंत्रालय और आदरणीय प्रधानमंत्री जी भी इसमें थोड़ा इंटरेस्ट ले लें।
हम्म।
दिल्ली विश्वविद्यालय का मामला है।
बिल्कुल। अब यही कहूँगा कि पहले तो आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं आगे के भविष्य के लिए। अभी तक जो हुआ उसको भूल करके और उसको भुला करके आगे क्या प्रोग्राम है, जो हुआ है, लक्ष्मण यादव का मुखर बोलना, लक्ष्मण यादव का अंबेडकर पे, फूले पे, कबीर पे, नानक रैदास की विचारधारा को आगे बढ़ाना और उसी प्रकार का स्टूडेंट, उसी प्रकार का जमात तैयार करना, ये भारी पड़ा है।
बहुत शुक्रिया आप सबका कि आप लोगों की वजह से ये मुद्दा बहुत दूर तक जाएगा।
हाँ।
और अभी तो जिस लड़ाई को हम लड़ रहे थे उस लिहाज से तो ये शुरुआत है।
हम्म।
हम प्रोफेसर रतन लाल के घर पर खड़े हैं और हम जानते हैं कि इनको कितना झेलना पड़ा। प्रोफेसर सूरज मंडल हैं, जितने भी लोग हैं न्याय पसंद हैं, संविधान के लिए लड़ते हैं, सामाजिक न्याय की बात करते हैं, उन सारे लोगों को टारगेट किया जा रहा है।
हम्म।
तो उसी कड़ी में हमारा नंबर अब आया।
हम्म।
फिलहाल मैं इस पूरे मामले को दो तरह से देख रहा हूँ, दो एंगल है इसका। पहला ये है कि हम लोग दरअसल आज यहाँ तक पहुँचे हैं तो इन विश्वविद्यालयों की बदौलत ही पहुँचे हैं।
हम्म।
अगर इलाहाबाद विश्वविद्यालय, दिल्ली विश्वविद्यालय न होता तो मैं यहाँ नहीं होता।
हम्म।
मेरे जैसे भारत में संविधान और मंडल कमीशन न होता तो हम यहाँ नहीं होते।
हम्म।
तो इन सबको, इन सबने मिलकर हमें बनाया है, तो हम इन्हें सामने अपने बर्बाद होते देख रहे हैं, इसलिए बोल रहे हैं कि जिन जिन चीज़ों की वजह से हम बने वो बर्बाद हो रही तो दुख है हमें।
हम्म। हम्म। हम्म।
वो बर्बाद कैसे हो रही है? मुझे नौकरी नहीं मिली, एक सवाल मेरा है।
हम्म।
उसके लिए मैं यही कहूँगा कि मुझे ये बताए, दिल्ली विश्वविद्यालय प्रशासन बताए, मेरे विश्व मेरे कॉलेज की सिलेक्शन कमेटी के लोग मुझे जवाब दें कि कौन सी ऐसी पात्रता थी जो हम पूरी नहीं किए।
हम्म। हम्म।
चौदह साल उसी कॉलेज में पढ़ाया, एपीआई स्कोर सौ में छियानवे है, मैंने पब्लिक कर दिया, सब कुछ पब्लिक कर दिया। मैंने आज अपना गोल्ड मेडल का जो मेरिट सर्टिफिकेट इलाहाबाद यूनिवर्सिटी ने दिया उसको भी पब्लिक कर दिया। अब जरा department, college administration, university administration, और अगर समय मिल जाए तो शिक्षा मंत्रालय और आदरणीय प्रधानमंत्री जी भी इसमें थोड़ा इंटरेस्ट ले लें।
हम्म।
दिल्ली विश्वविद्यालय का मामला है।
बिल्कुल।
क्या एक दिल्ली विश्वविद्यालय के चौदह साल से पढ़ाने वाले व्यक्ति को ये नहीं बताया जाना चाहिए कि आप क्यों निकाल रहे हैं, क्या वजह थी, क्या मेरिट पर सिलेक्शन हुआ?
हम्म। हम्म।
नहीं हुआ, क्योंकि मेरिट में तो मुझसे ऊपर कोई था ही नहीं, जितने लोग सिलेक्शन कमेटी में थे।
हम्म। हम्म।
मेरा इंटरव्यू वो लोग कह रहे हैं सबसे अच्छा हुआ।
हम्म।
फिर कौन सी वजह थी जिसकी वजह से आपने मेरी जगह किसी बहुत कम एपीआई वाले को रखा है जिसका पचास या पचपन है?
हम्म। हम्म।
मेरी जगह जिनको रखा है उनका एक्सपीरियंस मुझसे बहुत कम है, शोध लेख मुझसे बहुत कम है।
हम्म। हम्म।
फिर क्या वजह क्या है, असल वजह क्या है?
वजह हम्म।
और ये बहुत बड़ा सवाल है, इसलिए मैं कह रहा हूं क्योंकि यहीं से वो दूसरा सवाल जुड़ता है कि अगर वजह मेरिट नहीं है, अगर वजह एकेडमिक कोई नहीं है, तो इसका मतलब वजह कुछ और है।
हम्म। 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 हम्म।
और अगर वजह कुछ और है तो पहली बात कि विश्वविद्यालय प्रशासन बताए कि वो वजह क्या है, खुल करके बताए।
हम्म।
और अगर ये वजह कुछ और है तब ये पूरे देश के लिए खतरा है।
हम्म।
मैं तो विश्वविद्यालय में हिंदू कॉलेज में हम लोग खड़े हैं, यहाँ हमारा एक साथी जब निकाला गया तो वो आत्महत्या कर लिया।
हम्म।
कौन जा रहा है पूछने उसके घर में कि उसके घर वालों की क्या बीत रही है?
क्या स्थिति है?
जितने लोग यहाँ से निकाले गए सैकड़ों की तादाद में निकाले गए। बस होता ही है साहब कि वो बोलते नहीं हैं, क्योंकि अगर निकाले जाने के बाद बोल देंगे तो अगली बार कहीं मौका ही खत्म हो जाएगा।
बोलते नहीं। हम्म।
तो इसलिए सब लोग चुप बैठे हैं।
हम्म।
लेकिन आपने परिवार बर्बाद कर दिए, आपने लोगों का करियर बर्बाद कर दिया।
हम्म। हम्म।
पंद्रह साल बीस साल लोग निकाले जाने के बाद कोई करियर कहीं नहीं जा सकता, कोई कुछ कर ही नहीं सकता।
बिल्कुल।
इसलिए वो सारे लोग नहीं बोले तो इन्हें लगा था कि हम भी नहीं बोलेंगे।
हम्म।
भाई हमें तो इसी इलाहाबाद विश्वविद्यालय, दिल्ली विश्वविद्यालय, साहित्य, लिटरेचर, किताबों ने हमें यही सिखाया कि आप सत्य के साथ खड़ा होना, आप अन्याय के खिलाफ खड़े होइएगा।
हम्म।
आप जब कक्षा में जाइए तो मेरे गुरुओं ने मुझे सिखाया था कि आप रीढ़ वाले नागरिक पैदा करेंगे, आप सच और न्याय का पक्ष देने वाले विद्यार्थी पैदा करेंगे।
हम्म। हम्म।
तो वहाँ पर हम सच, न्याय और संविधान की बात करें और जब हमारे ऊपर हमला हो तो हम चुप हो जाएं, ये तो ठीक नहीं था।
हम्म।
हम जानते हुए कि इसके बाद हमारा करियर बर्बाद कर दिया जाएगा, इसके बाद कोई हमें नौकरी नहीं देगा, फिर भी आज के तारीख में अगर सब खामोश रहे तो फिर बोलेगा कौन?
हम्म।
इसलिए हमें तो बोलना पड़ेगा।
हम्म, बड़ी बात है। बिल्कुल।
ये जानते हुए भी कि हमको जब अपने मेरिट से नौकरी लेनी थी तो मेरिट से नौकरी ली, साढ़े इक्कीस साल में ले ली।
हम्म। हम्म।
टॉप किया यूनिवर्सिटी तो अपनी मेरिट से कर ली, पीएचडी, रिसर्च पब्लिकेशन सब कुछ मेरा मेरिट पे हो गया।
हम्म। हम्म।
तो मैं कमजोर कड़ी मिली, नौकरी छीनना छीन लिए।
हम्म।
तुम मेरा हुनर कैसे छीनोगे?
हम्म।
मेरी डिग्रियाँ, मेरी काबिलियत, मैं, तुमने मेरी कक्षा छीनी, मैं अपने घर में बैठकर वहाँ से विद्यार्थियों को पढ़ा लूँगा, मैं वहाँ से संविधान की बात करूँगा, साहित्य की बात करूँगा, वो तो नहीं छीन सकते।
हम्म। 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 बिल्कुल।
सवाल इस बात का है कि तुम विश्वविद्यालय को बर्बाद कर रहे हो अपना। अब मेरे कुछ सवाल हैं, अब ये लंबी बातचीत की बजाय पूरे देश के लोगों से एक अपील है।
हम्म।
मेरे सिलेक्शन कमेटी में जितने लोग बैठे थे उनके बारे में अब, अब तो चुनाव कहीं नहीं है ना देश में, जो ईडी, सीबीआई, एनआईए सब इस समय खाली होगी, तो उसको जरा दिल्ली विश्वविद्यालय में भेजे, जरा जांच करे कि कितने लोग संघ की शाखाओं में जाते हैं, मेरे प्रिंसिपल का आरएसएस से क्या रिश्ता है।
हम्म। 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 हम्म।
मैं, मैं बुरा नहीं मान रहा हूँ, वो आरएसएस के हो सकते हैं, लेकिन अगर वो आरएसएस के हो करके किसी कॉलेज के प्रिंसिपल, रजिस्ट्रार हो सकते हैं, तो मैं किसी अलग विचार का हो करके असिस्टेंट प्रोफेसर नहीं हो सकता।
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
टीवी पर बैठ करके यहाँ के प्रोफेसर जहर बोल सकते हैं, एक विचारधारा का पालन, पालन पोषण कर सकते हैं, तो लक्ष्मण यादव संविधान की बात नहीं कर सकता।
हम्म।
तो पहला सवाल मेरा ये है, जरा जांच करके बताया जाए कि कौन-कौन दिल्ली विश्वविद्यालय के ऐसे प्रोफेसर हैं जो आरएसएस की शाखाओं में जाते हैं, कितने प्रोफेसर ऐसे हैं जिनके रिश्तेदारों को नौकरी दी गई है, कितने लोग ऐसे हैं जिनको कम मेरिट पर नौकरी दी गई है, क्या दिल्ली विश्वविद्यालय में पैसा लेकर नौकरी दी जा रही है, क्या दिल्ली विश्वविद्यालय में आरएसएस की शाखाओं से लोग भर्ती किए जा रहे हैं।
हम्म। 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 हम्म।
ये तो लोग दिल्ली विश्वविद्यालय के ऊपर आरोप लगा रहे हैं, साख दाव पर है इस विश्वविद्यालय की, और हमारा ये विश्वविद्यालय है, मुझे चिंता है अपने विश्वविद्यालय की, इसलिए आज कुलपति को सामने आकर इसका जवाब देना चाहिए कि नहीं, ये देखो प्रमाण, हमने कभी किसी को पैसा लेके नौकरी नहीं दी, ये प्रमाण है कि कोई आरएसएस का कैडर नहीं भरा जा रहा।
हम्म। हम्म। हम्म।
और भाई आज जितने लोग नौकरी कर रहे हैं आरएसएस वाले, इसमें अधिकांश लोग तो ज-, नौकरी में तब आए होंगे जब CONGRESS की सरकार थी।
हम्म, बड़ी बात है।
तो विश्वविद्यालय में नौकरी मेरिट से होती है, इंटरव्यू से होता है, आपके लिखने पढ़ने और एकेडमिक काम करने से होता है।
हम्म। काम करने से होता
विचारधारा देखकर न नौकरी ली जाती है, न किसी की नौकरी छीनी जाती है।
हम्म।
और कबूल करिए कि आपने लक्ष्मण यादव की नौकरी अगर विचारधारा के नाम पर छीनी है, तो ये विश्वविद्यालय को बर्बाद करना है कि नहीं है।
हम्म। हम्म।
आखिर मैं केवल इतना कहूँगा कि मैं तो बोल रहा था, बहुत सारे लोग वो मारे गए जो चुप थे, उनको भी नहीं, और बहुत सारे तो हमारे ऐसे लोग थे जो उधर से शाखा में चले गए कि परमानेंट हो जाएंगे, उनका भी नहीं हो रहा है।
हम्म। जो चुप थे। उनका भी नहीं होगा।
तो इसलिए विश्वविद्यालय गुलाम और डरा हुआ ऋणविहीन टीचर मुर्दा नागरिक पैदा करता है, और विश्वविद्यालय बर्बाद हो गए तो देश बर्बाद हो जाएगा।
हम्म।
मैं विश्वविद्यालय में हूँ, मैं देख रहा हूँ कि बर्बादी सामने है। इसी विश्वविद्यालय में यज्ञ होते हैं, इसी विश्वविद्यालय में गौशाला खुल रही है, इसी विश्वविद्यालय में मंदिर पर आर-, कार्यक्रम हो रहे हैं, इसी विश्वविद्यालय में एक विचारधारा के लिए परेड करते हैं, तो उससे विश्वविद्यालय का माहौल खराब नहीं होगा।
आर एस एस हम्म।
हम संविधान की बात करते हैं तो कैसे खराब होगा?
मैं फिर से जाते आते कह रहा हूं, दिल्ली विश्वविद्यालय के कुलपति जवाब दें, शिक्षा मंत्री जवाब दें और आदरणीय प्रधानमंत्री जवाब दें, किसी प्रोफेसर को नौकरी से निकालने की वजह क्या है, ये वजह मैं जानना चाहता हूं।
हम्म। हम्म हम्म।
और उस ठोस वजह को जब तक मुझे नहीं पता चलेगा, करियर का कुर्बान होगा ना, नौकरी छीनिए, हौसला थोड़ी छीनेंगे, लड़ेंगे।
हम्म। हम्म।
और अब इस पूरी लड़ाई को जन आंदोलन बनाने की कोशिश करेंगे। हम पूरे देश के लोगों से ये अपील करते हैं, आप सब मुल्क के हुक्मरानों के नाम चिट्ठी लिखिए, आप सब राष्ट्रपति के नाम चिट्ठी लिखकर सवाल पूछिए कि विश्वविद्यालयों को बर्बाद क्यों किया जा रहा है। और इस शिक्षा बर्बाद हो गई ना, ये सारे प्राइवेट हाथों में बेचे जा रहे हैं, ठेके पर प्रोफेसर रखे जा रहे हैं, ठेके पर इलाहाबाद विश्वविद्यालय की फीस बढ़ाई गई, विद्यार्थी आंदोलन के तो जेल में है। उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती वाले मामले में लोगों ने आंदोलन किया तो उनके ऊपर लाठी चल रही है। शिक्षा बचाओ, विश्वविद्यालय को बचाओ। अगर शिक्षा और विश्वविद्यालय नहीं बचेंगे तो गरीब, कमजोर, मजलूम, दलित, पिछड़े आदिवासी घरों के हम पहली पीढ़ी के लोग थे, यहाँ तक आए, आगे फिर आने वाले दरवाजे बंद हो रहे हैं।
पहली पीढ़ी के।
इसलिए एक बड़े आंदोलन की अपील मैं देश के लोगों से कर रहा हूँ। ये लड़ाई जारी रहेगी और आगे हम इस लड़ाई को लड़ते रहेंगे। बहुत धन्यवाद आपका।